प्रधान मंत्री नरेंद मोदी द्वारा UPS चेर पर्सन सुनिया गांधी के पैड शुत्य दिखाई दे रहे हैं साथ दूसरे एक तस्वीर में मोदी द्वारा आडवानी के पै छुत्य दिखाई दे रहे हैं दरसल यह तस्वीर पुरानी है गुगल से खुडासा हुआ है कि यह तस्वीर फोटो सॉप्ट है तस्वीर हकीगत में 2013 में उस वक्त खीची गई थी जब मुपाल में एक जनसवा के में दोरा नयंद मोदी ने मंच पर उपस्थित भारत्य जनता पाटी के दिगश निता लाल कृष्ण आडवानी के पैल छूकर उनका आशिवाद लिया था इसके बात से कई बार इस फोटो के साथ छीड चाड़ करके लाल कृष्ण आडवानी को हटा कर किसी दूसरी की तस्वीर लगाई गई है चुनावी माहोल में यूजर्स धरले इन तस्वीरों की शोशल मीडिया पर शियर कर रहे हैं इसके साथ ही इस तस्वीर के वैरल होने से कौंगेस और भाजपा के समठक भी आमने सामने आ रहे हैं लोगसभा चुनाव में किसमत आजमा रहे सांसादो की अमपती 41 फीज़ी तक बढ़ी देश में हर 5 साल बाद चुनाव आते हैं चुनाव के पार्टियां परचार करते दिखते हैं जगह जगह जाकर विकास का रोना रोते हैं एक दुसरे के ऊपर किजड़ उचालते हैं आम जनता को बहला फुसला कर वोट अपने नाम करवा लेते हैं फिर सांसत जंता से दूर अपनी जोली भरड़े में 5 सार व्यस्त करते हैं। मौजूदा समय में चुनाव लड़ रहे सांसतों की समपती पिछले 5 साल में 41 फीजदी तक बढ़ गई है। इस बढ़त में सभी दलोन की सांसत शामिल है। खास बातिया है कि इस दौरान देश की आर्थिक विकास दर अधिकतम 8 दश मलक 2 फीजदी रही है। इस दौरान दूब गई निवेशकों की करीब 10 लाग करोड रुपए। लोग सभाचनाव 2019 की शुरूबात होते ही इसका सीधा आसद शेर मार्केट पर देखने को मिला है। 11 अपरिल को शुरू हुए मद्दान के बाद से शेर मार्केट में भी काफी कुछ बदलाव आ चुका है। इन 6 चर्णों की बीच अब तक शेर मार्केट के निवेशकों को करीब 10 लाग करोड रुपए का नुकसान हो चुका है। मतलब साफ है कि जो सिलसिला मौजूदा सरकार के प्रतिव विश्वास का पहले चरण के मद्दान से शुरू हुआ था, वो अब लगफ़क खत्मसा दिखाई दे रहा है। अकेले लोग सभाचनावी नहीं, पिछले दस दिन में अमेरिका और चीन का ट्रेड वार भी इस लुकसान के लिए जिम्मेदार रहा है। लेकिन यहाँ ज्यादा जिम्मेदार सरकार के पतिव विश्वास कम होने की ज्यादा रही है। करती नियाने के सुमवार को सेंसेक्स और निफ्टी में भारी गिरावट देखने को मिली थी। अगर बात आंखरों की करें तो सेंसेक्स में 372.17 अंगों की गिरावट देखने को मिली। तो MNS News आपकी खबर देखने के लिए आज ही प्ले स्टोर से MNS हिंदी एप डाउन्लोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब के धन्यवाद।